नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत प्यारा सा पैटर्न लेकर आई हूँ। बहुत खूबसूरत पैटर्न है, आप देख सकते हैं। इसे हम किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो जेंट्स sweater हो, लेडीज़ कार्डिगन हो या फिर बेबी सूट हो। ये बहुत खूबसूरत लगता है। सिर्फ चार फंदों पे बनने वाला हमारा ये पैटर्न हमने किस तरीके से बनाया हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, लेकिन ये बैक साइड से इस तरीके का दिखता है। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे आ रहे लाल कलर के बटन को दबा दें, घंटी को भी बजा दें। इससे होगा क्या कि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकेगी आपको सबसे पहले। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देख लेते हैं इसे हमने किस तरीके से बनाया है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसे बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डाले हैं, दो फंदे एक्स्ट्रा। तो यहाँ पर मैंने ट्वेंटी टू फंदे लिए हैं और first row first row base row बनेगी। ये पैटर्न हमारा उल्टी तरफ से स्टार्ट होगा। तो दो फंदे हमने उल्टे बनाए, स्टिच उतार कर धागा पीछे करेंगे, एक दो, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा फिर अपनी ओर करेंगे, एक दो। तो यही हम दो उल्टे दो सीधे फंदे बनाते हुए अपनी बेस रो कंप्लीट करेंगे। धागा अपनी ओर किया, दो फंदे उल्टे बनाए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे। तो यही हम कंप्लीट कर लिया हमने पूरी रो में। आप देखिए एज स्टिच उतार लेंगे, सेकेंड रो फर्स्ट रो है पैटर्न की उल्टी तरफ से। जो हमारे सीधे फंदे आ रहे थे उन्हें हम सीधे ही बनाएंगे, धागा अपनी ओर लाएंगे। अब ये देखिए दो फंदे ये उधर से हमने सीधे बनाए थे, इधर से उल्टे हमने उतार लिए हैं और धागा पीछे लेकर गए। अब फिर से इन्हें हम अपनी सिलाई पर वापस लाएंगे, एक दो, इस तरीके से, एक दो, धागा पीछे, एक दो, धागा अपनी ओर, एक दो। इसी तरीके से हमने दो अलबेट दो फंदों पर चढ़ा ली हैं। फिर से दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी ओर लेकर आएँगे, दो फंदे स्किप करेंगे। इस तरीके से पीछे जाएगा धागा, यानी कि ये दो फंदे हमें दो बार बांधनी है। फिर से अपनी ओर लेकर आए, फिर से पीछे लेकर गए, फंदे हम इधर उधर करते रहेंगे। धागे को खींचते रहना है। देखिए दो दो बार हमने इसे लपेट लिया। धागा पीछे ले जाएँगे और दो फंदे सीधे बनाएँगे। दो। फिर से दो फंदे स्किप करेंगे, धागा पीछे जाएगा। एक, दो। धागा अपनी ओर लाएँगे, धागा पीछे गया, दो फंदे फिर से स्किप किए। दो फंदों को हमें दो बार बांधना है, दो फंदे सीधे बनाने हैं। तो पैटर्न की फ़र्स्ट रो हम इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। पैटर्न की सेकेंड रो देखेंगे। अब ये देखिए हमारा एज स्टिच है और यहाँ पर वो फंदे हैं जो हमने उल्टे बनाए थे, उधर से सीधे बनाए थे। अब इन्हें हम बदल देंगे, उल्टा फंदा उल्टा बनाएँगे और सीधा वाला फंदा धागा पीछे करके सीधा बनाएँगे। अब देखिए ये वाले फंदे हमने बांधे थे, इसमें का पहला जो फंदा है, ये देखिए बांधे हुए फंदे हैं हमारे, इसमें का जो पहला फंदा है हम पहले बना लेंगे, इस तरीके से बनाएँगे। आप चाहें तो उतार कर भी शिफ्ट कर सकते हैं। धागा अपनी ओर करेंगे और इस उल्टे फंदे को हम उल्टा ही बनाएँगे। अब दोनों फंदों को गिरा देंगे और देखिए इन्हें शिफ्ट कर लेंगे ऐसे, ये सीधा वाला फंदा पीछे चला जाएगा, आगे से पीछे, और उल्टा वाला फंदा पीछे से आगे आकर उल्टा बना लिया। इसे अब हम सीधा बुन लेंगे। यही हमें पूरी रो में रिपीट करना है। देखिए हमारा design भी समझ में आने लगा। ये देखिए इस तरीके से ये बंधे हुए फंदे का पहला फंदा इस एक फंदे के आगे आना है। बंधे हुए फंदे का पहला फंदा इस फंदे के आगे आना है। अब ये देखिए हमने गिरा दिया और उल्टे वाले फंदे को हम पीछे से इधर लेकर आ गए। इसे उल्टा बनाएँगे। अब इन दोनों फंदों की भी जगह हम शिफ्ट कर रहे हैं इस तरीके से। दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे।
अब यही हम पूरी रो में अपने रिपीट करेंगे। देखिए पूरी रो हमारी बन चुकी है और कितनी खूबसूरत लगने लगी है। अब देखिए तीसरी रो, तीसरी रो एज स्टिच हमने उतार लिया। एक, दो, दो फंदों को हमने स्किप किया। जो हमारी इधर से सीधे आ रहे, उल्टे आ रहे हैं, वो फंदे हम स्किप करके इन्हें दो बार लपेट लेंगे धागा इन पर, इस तरीके से। ये थर्ड रो है। अब दो फंदे सीधे बना लेंगे, एक, दो। फिर से वही प्रोसेस करेंगे। धागा अपनी ओर किया, दो फंदों को हमने स्किप किया, धागा पीछे करेंगे, एक, दो, ऐसे धागा फिर से आगे लाएंगे, फिर से पीछे ले जाएंगे। ये फंदों को हमें दो बार बांधना है इस तरीके से। पीछे ले गए, एक, दो, थर्ड रो इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए इनको दो बार हमें लपेट लेना है। धागा पीछे, एक, दो, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो। फोर्थ रो, ये देखिए हमारा सीधा फंदा है, इसे हम पहले बना लेंगे। बंधे हुए फंदे में से पहले फंदे को हम पहले बना लेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे और इसे अब उल्टा बनाएंगे। धागों की फंदों की हमारी शिफ्टिंग हुई है, सिर्फ फर्स्ट और सेकेंड रो के जैसे ही बनेगा। ये देखिए हमने शिफ्ट किया है और इसी तरीके से हमारा पैटर्न बन, बनता जाएगा। यही चार रो हमें बार बार रिपीट करनी है। ये देखिए धागा अपनी ओर किया, एक फंदा उल्टा बनाया, फंदों को शिफ्ट करेंगे। सो फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ध्यान रखिए।